नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि बजाज फिनसर्व एप्लीकेशन पर अकाउंट को क्रिएट करते हैं तब ओटीपी नहीं आता है तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हैं। जी हाँ गाइस, आप भी जानना चाहते हैं कि बजाज फिनसर्व एप्लीकेशन पर अकाउंट को बनाते हैं तब ओटीपी नहीं आता है तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक कर सकते हैं। तो गाइस, आज के इस वीडियो को स्टार्ट से लेकर एंड तक पूरा देखना। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर लीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल की सेटिंग को ओपन करना है। अपने मोबाइल की सेटिंग को ओपन करने के बाद गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर अपने मोबाइल की सेटिंग ओपन हो चुकी है। और गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको ऐप्स के ऑप्शन पर क्लिक करना है। ऐप्स के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको मैनेज ऐप्स के ऑप्शन पर क्लिक करना है। मैनेज ऐप्स के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको मैनेज ऐप्स में कई सारी एप्लीकेशन देखने को मिल जाती है। तो गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको बजाज फिनसर्व की एप्लीकेशन देखने को मिल जाती है। यहाँ पर आपको बजाज फिनसर्व के एप्लीकेशन पर क्लिक करना है। बजाज फिनसर्व के एप्लीकेशन पर क्लिक करने के बाद गाइस, यहाँ पर आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। तो गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आप बजाज फिनसर्व एप्लीकेशन पर अकाउंट को क्रिएट करते हैं तब ओटीपी नहीं आता है। तो गाइस, यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको परमिशन के ऑप्शन पर क्लिक करना है। परमिशन के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको एसएमएस के परमिशन को अलाउ करना है। तो गाइस, यहाँ पर मैं परमिशन को अलाउ करता हूँ। परमिशन को अलाउ करने के बाद गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आप स्टेप बाय स्टेप सभी की परमिशन को अलाउ कर सकते हैं। तो गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हैं, इस तरह से आप सभी की परमिशन को अलाउ कर सकते हैं। अलाउ करने के बाद गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको बैक आना है। बैक आने के बाद गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको क्लियर डाटा का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। क्लियर डाटा के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस, यहाँ पर आपको क्लियर ऑल डाटा के ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लियर ऑल डाटा के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस, यहाँ पर आपको ओके पर क्लिक करना है। ओके पर क्लिक करने के बाद गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर बजाज फिनसर्व एप्लीकेशन का ऑल डाटा क्लियर हो चुका है। तो गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हैं, इस तरह से आप बजाज फिनसर्व एप्लीकेशन का ऑल डाटा क्लियर करने के बाद गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर बजाज फिनसर्व एप्लीकेशन पर अकाउंट को क्रिएट करेंगे तब ओटीपी आना स्टार्ट हो जाएगा। तो गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हैं, इस तरह से आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं।